Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Fashion Designer. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Ladiessuit फिटिंग की कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगा जिससे कि आपके सारे के सारे कन्फ्यूज़न दूर हो जाएंगे। दोस्तों काफ़ी सारे लोगों के मुझे ये कमेंट मिलते हैं कि सर आप सूट में लूजिंग क्यों देते हो, इससे तो सूट लूज़ हो जाएगा। तो दोस्तों ये सबसे बड़ा जो कन्फ्यूज़न है बिगनर्स के साथ होता है, तो आपको आज डिटेल में पूरी तरह से प्रैक्टिकली मैं बताऊंगा कि किस प्रकार से सूट में लूजिंग दी जाती है और लूजिंग क्यों दी जाती है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि अगर आप स्टिचिंग का शौक़ रखते हो, घर बैठ के स्टिचिंग सीखना चाहते हो, तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूं कि सूट में लूजिंग क्यों दी जाती है। तो सबसे पहले मैं आपको मेजरमेंट लेके बताऊंगा, बॉडी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगा क्यों लूजिंग क्यों दी जाती है। दोस्तों ये मेरी वाइफ है और मेरी वाइफ ने एक सूट पहन रखा है और आप देख सकते हो सूट बिल्कुल फिट है, ना तो बहुत ज़्यादा टाइट है और ना बहुत ज़्यादा ये लूज़ है। अब दोस्तों पहले मैं आपको बॉडी मेजरमेंट लेके बताऊंगा, फिर मैं आपको बताऊंगा इसके अंदर मैंने कितनी लूजिंग दी है और लूजिंग क्यों दी है। तो सबसे पहले हम इसका जो है बॉडी मेजरमेंट ले लेते हैं, ये देखें। तो बॉडी मेजरमेंट लेते समय दोस्तों सबसे पहले जिस चीज़ का नाप लिया जाता है इसे बोला जाता है लोअर ब्रस्ट। ये देखिए लोअर ब्रस्ट का मतलब होता है दोस्तों ये आर्म होल के जस्ट नीचे से हम जो नाप लेते हैं इसे बोलते हैं लोअर ब्रस्ट, जो इनकी है 35 यानी 35। इसके बाद आता है अपर ब्रस्ट। अपर ब्रस्ट का मतलब होता है दोस्तों ये देखिए जो उभार वाली जगह होती है इसको अपर ब्रस्ट बोलते हैं। ये देखिए ये इनका आ रहा है 36, यानी कि लोअर ब्रस्ट में और अपर ब्रस्ट में जो फ़र्क है वो है एक इंच का, 36 है। इसके बाद बात करते हैं कमर की, देखें तो कमर दोस्तों इनके आप देख सकते हो वो है इकतीस इंच यानी कि 31। इसके बाद बात करते हैं हिप साइज की, देखें तो दोस्तों हिप साइज का जो नाप है आपको इस प्रकार से लेना है। ये देखें हिप साइज इनका छत्तीस इंच है। एक तो तरीका यह है हिप का नाप लेने का, दूसरा तरीका भी मैं आपको बताता हूँ। इस प्रकार से देखें, अगर किसी ने सूट पहन रखा हो तो जब आपने नाप लेना तो इस जगह से आपको इंची टेप को रखना है और इंची टेप को आपने इस प्रकार से घुमा के थोड़े लेकर आना है। ये देखिए ये कितना आ रहा है, ये आ रहा है उन्नीस इंच। तो इस प्रकार से दोस्तों बॉडी मेजरमेंट मैंने आपको बता दिया है। अब इस बॉडी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग जो मैंने इनका नाप लिया है, अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो पहना हुआ सूट है इसमें मैंने कितनी लूजिंग दी है। तो उसके लिए प्रैक्टिकली दोस्तों ये सूट मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये वो सूट है जो अभी मेरी वाइफ ने पहना हुआ था। तो अब मैं आपको बताता हूँ पहने हुए सूट में और बॉडी मेजरमेंट वाले सूट में क्या फ़र्क था। तो ये देखिए दोस्तों, तो सबसे पहले मैंने मेजरमेंट लिया था वो था लोअर बस्ट का और बिल्कुल जस्ट आर्म होल के नीचे से मैंने नाप लिया था। तो आर्म होल से जस्ट नीचे से नाप के देखते हैं कितना आ रहा है। ये तैयार सूट है, ये देखें यहाँ से लेकर आप देख सकते हो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आ रहा है साढ़े अट्ठारह। अब साढ़े अट्ठारह को जब मैं डबल करता हूँ ये देखिए इस प्रकार से, तो कितना बनता है ये, ये टोटल बन रहा है दोस्तों थर्टी सेवन यानी कि सैंतीस इंच, जबकि लोअर बस्ट का जो नाप था वो था पैंतीस इंच। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि इसमें हमने दो इंच की लूजिंग दी है। इसी प्रकार से अपर बस्ट दोस्तों इस जगह से नापनी है आपको, ये देखें अपर बस्ट का नाप कितना आ रहा है, यह है उन्नीस इंच और उन्नीस को डबल करते हैं कितना बनता है, ये बनता है अड़तीस इंच, यानी कि सीना था छत्तीस और इसमें दो इंच हमने लूजिंग दिया तो ये आया अड़तीस। तो दो इंच लूज़ करने के बाद जो सूट की बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग आ गई। इसी प्रकार से दोस्तों कमर का भी मैं आपको बताता हूँ। कमर की शेप ये है, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो कमर तैयार है आप देख सकते हो वो है साढ़े सोलह, और साढ़े सोलह को डबल करते हैं कितना बनता है, ये बनता है तैंतीस इंच, और जबकि कमर थी इकतीस। इसी प्रकार से थोड़ा नीचे आते हैं हिप वाली जगह पर। हिप वाली जगह से दोस्तों अगर मैंने जब राउंड में नाप लिया था छत्तीस था, और इसको देखते हैं कितना आ रहा है, ये उन्नीस, और उन्नीस को डबल करते हैं तो ये कितना हो गया अड़तीस। तो दो इंच भी इसमें जो लूजिंग दी है मैंने, कुल मिला के बॉडी मेजरमेंट लेने के बाद सब जगह से दो दो इंच इसको मैंने लूज सिलाए। अब लूज इसलिए सिला ताकि दोस्तों बिल्कुल परफेक्ट आ सके। अच्छा, अब रही बात यह कि दो इंच की लूजिंग क्यों दी है, तो दोस्तों दो इंच की लूजिंग मैंने दी है कपड़े के हिसाब से। आप देख सकते हो कपड़ा थोड़ा सा स्ट्रेचेबल है, इस कपड़े को बोलते हैं ग्लेस कॉटन। आप देख सकते हो हल्का सा स्ट्रेच हो रहा है। लेकिन कुछ कपड़े ऐसे होते हैं जो बिल्कुल भी स्ट्रेच नहीं होते, जैसे कि आपको दिखाता हूँ ये वाला। दोस्तों ये भी एक सूट है, अभी अधूरा है पूरा, इसको मैंने सिला नहीं है। और इस कपड़े को जब आप खींच के देखेंगे, ये देखें इस प्रकार से, तो बिल्कुल भी ये कपड़ा स्ट्रेच नहीं होता। इस तरह का जो कपड़ा होता है जो बिल्कुल भी स्ट्रेच नहीं होता, बॉडी मेजरमेंट लेने के बाद उसमें आपको कम से कम तीन इंच की लूजिंग देनी पड़ती है। और रही बात दोस्तों, एक कपड़ा ऐसा भी होता है, ये देखिए इस कपड़े को आप देखिए कितना ज़्यादा स्ट्रेचेबल है। अगर इसका सूट बनाना हो अगर इसमें आपने गलती से लूजिंग दे दी तो सूट बहुत ज़्यादा लूज़ हो जाएगा। आप देख सकते हो ये जो कपड़ा है फुल स्ट्रेच होता है, आप इस प्रकार से देखें, ठीक है। इस तरह के जब कपड़े हम बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो जाते हैं, देखें कितना स्ट्रेच होता है। तो जब कोई आप ऐसा कपड़ा बनाओ जो बहुत ज़्यादा स्ट्रेचेबल हो, जैसे कि शनील का होता है कपड़ा, कुछ वेलवेट के कपड़े ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा स्ट्रेच होते हैं, तो इस तरह के कपड़े में बिल्कुल भी लूजिंग नहीं दी जाती। जो भी बॉडी मेजरमेंट होता है उतना उसका चौथा हिस्सा करने के बाद कटिंग हम कर देते हैं। लेकिन दोस्तों इस तरह का कभी आप कपड़ा बनाते हो, जनरली हम जो सूट में लूजिंग देते हैं वो दो इंच की ही देते हैं। बॉडी मेजरमेंट लेने के बाद दो इंच आपको प्लस करना है, फिर आपको उसकी कटिंग करनी है। इस प्रकार से दोस्तों आज की जो वीडियो जिसमें मैंने आपको लूजिंग का सारा का सारा फंडा समझाने की कोशिश की है कि आखिर सूट में लूजिंग क्यों दी जाती है। अगर दोस्तों आप लूजिंग नहीं दोगे तो आपका सूट बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा, पहना ही नहीं जाएगा। तो इसलिए दोस्तों जब भी आप नाप लो, नाप लेने के बाद कपड़े के हिसाब से दो या फिर तीन इंच की लूजिंग आपको देनी ही पड़ती है। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों प्लीज़ आज की वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.